हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, जय श्री गणेश। उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे, मस्त होंगे। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बीज मंत्र की, कि बीज मंत्र क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं और उनका बेस्ट रिजल्ट कैसे लिया जा सकता है। तो ये मान के चलिए दोस्तों, जिस तरह से हम, अगर आप सॉफ्टवेयर की भाषा समझते हैं तो सॉफ्टवेयर में एक पर्टिकुलर कोड लैंग्वेज होती है जिसे आप कहते हैं जावास्क्रिप्ट। तो जावास्क्रिप्ट कोड्स जो होते हैं, बीज मंत्र हमारे लगभग उसी तरह से होते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि जिस तरह से आपने एक पर्टिकुलर जावास्क्रिप्ट कोड किसी वेबसाइट पर या किसी ऐप पर कहीं पर लगाया है, तो क्या होगा कि सिंपल कोड है, देखने में तो कुछ नंबर्स और लेटर्स लिखे हुए हैं, लेकिन जैसे ही वो कोड फायर होगा तो आपकी जो डेटा है वो आपका एक से दूसरी साइट पे अपने आप चला जाएगा, मतलब रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो जितनी भी डिजिटल टेक्नोलॉजी है, जितनी भी सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी है, उसमें जावास्क्रिप्ट का बहुत बड़ा महत्व है। तो दोस्तों, जो बीज मंत्र होते हैं वो हमारी लाइफ में लगभग वैसे ही काम करते हैं कि हम पर्टिकुलर बीज, बीज मंत्र को बोलते हैं तो हमारे एक स्क्रिप्ट जो है वो ऑटोमेटिकली काम करना शुरू कर देती है हमारी लाइफ में, और वो पर्टिकुलर डिवीजन, वो पर्टिकुलर, पर्टिकुलर लाइफ का सेगमेंट हमारा एक्टिव हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं कहूँ कि अगर मान लीजिए किसी का मन अशांत रहता है और बहुत टेंशन में है और हमेशा डिप्रेसिव थॉट्स आते रहते हैं, हमेशा चिंता में डूबा रहता है और समझ नहीं आता है, हमेशा उदासी की हालत रहती है, तो जब भी ऐसा हो तो ये सब कुछ सिर्फ चंद्रमा की वीकनेस से होता है, मून की वीकनेस से। और जो मून है यानी चंद्रमा है, वो कंट्रोल करता है दोस्तों पूरे धरती पर मौजूद पानी को, यानी कि वाटर रिसोर्स, रिसोर्सेज को। तो क्या होता है कि हमारी बॉडी में भी 70% पानी ही है, तो जो समुद्र के पानी को अगर चंद्रमा खींच सकता है, ज्वार भाटा, हाई टाइड लो टाइड के जो आते हैं वो मून की वजह से आते हैं, तो वो अगर मून अपनी ग्रेविटेशनल पुल से पूरे पानी को खींच सकता है तो वो आपकी बॉडी में मौजूद 70% पानी को भी तो खींचेगा। इसलिए अगर आपका चंद्रमा वीक है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको एक बीज मंत्र है, ओम सोम सोमाय नमः। रिपीट कर रहा हूँ, ओम सोम सोमाय नमः। इसमें सोम मतलब S O M, M for Monday, तो ओम सोम सोमाय नमः। इसकी आपको सोमवार से स्टार्ट करके, सोमवार को शुक्ल पक्ष में अभिजीत मुहूर्त में स्टार्ट करें तो और भी अच्छा है, रोहिणी नक्षत्र में स्टार्ट करें तो और भी अच्छा है। लेकिन अगर आप मंडे को स्टार्ट, किसी भी मंडे को स्टार्ट करते हैं और 108 बार इसकी चैंटिंग करनी है, 108 टाइम्स, होता क्या है कि 27 नक्षत्राज है, और फोर पदाज होते हैं हर एक नक्षत्र के, फोर स्टेप्स होती है, फोर चरण होते हैं उसके। तो one two three four, four multiplied by twenty seven नक्षत्राज, that gives you twenty seven into four is one zero eight. तो इसलिए एक सौ आठ बार हमें किसी भी बीज मंत्र की मिनिमम फ्रीक्वेंसी चाहिए। तो हम जब भी आपका मून वीक है, चंद्रमा खराब है मान लीजिए, या पीड़ित है, या वो आ, किसी भी तरह से उसकी शक्तिहीन है, या कोई प्रॉब्लम है मून से संबंधित, तो आप ये देखेंगे कि आपकी लाइफ में मूड से संबंधित प्रॉब्लम्स होंगी, आप बहुत उदास रहते होंगे, आप बहुत चिंतित रहते होंगे। तो करना क्या है, सिंपल सा तरीका, ओम सोम सोमाय नमः की एक सौ आठ बार आपको सुबह सुबह बोलना है और स्टार्ट करेंगे मंडे से। अब बात यह आती है कि जब आप इसको बोलेंगे तो होगा क्या? होगा ये कि पर्टिकुलरली हमारी बॉडी में जो मून की पॉजिटिव एनर्जी है वो हमारी ज़िंदगी में काम करना शुरू कर देगी। और दोस्तों ये कोई हवा वाली बातें नहीं है, ये जादू टोना नहीं है, ये पूरी तरह साइंस है, पूरी तरह से लॉजिकल है, पूरी तरह से रिसर्च बेस्ड है। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, इसको कंटिन्यू करिए आ, कम से कम छः महीने तक के लिए, क्योंकि इसका असर होने में धीरे धीरे टाइम लगता है। तो आप अगर ओम सोम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः ये अगर एक सौ आठ बार बोलते हैं तो उसमें आपको तीन चार मिनट लगेंगे मैक्सिमम, ये हाईएस्ट है। तीन चार मिनट के अंदर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस। और इसको रोज कीजिए बिना किसी नागा, यानी बिना कोई ब्रेक दिए हुए रोज करिए इसको, फिक्स टाइम फिक्स प्लेस पर एवरी डे। अगर आपका ट्रैवलिंग जॉब है या कोई ऐसा काम है जिसमें आप प्लेसेस चेंज करते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको ये डेली करना है। इसका असर दिखना शुरू होगा दोस्तों तैंतालीस डेज बाद। स्टार्ट में थोड़ा कम असर दिखेगा, लेकिन तैंतालीस डेज तक तो आप ये मान के चलिए इसका कोई असर नज़र नहीं आएगा आपको। तैंतालीस डेज इसलिए क्योंकि इसकी एक अलग कैलकुलेशन है जो इस वीडियो में बताना थोड़ा सा मुश्किल है। कभी मौका मिलेगा तो हम बात करेंगे कि पैंतीस साल चक्र क्या होता है और विंशोत्तरी दशा किस तरह से काम करती है, लेकिन मैं आपको अपनी रिसर्च के बेसिस पे सिंप्लीफाई करके चीज़ों को देने में बिलीव करता हूँ। तो मेरा कहने का मतलब है आप तैंतालीस डेज तक तो कंटिन्यू करिए, फिर जब आप इसको छः महीने तक कर देंगे तो दोस्तों ये बीज मंत्र आपकी लाइफ में सिद्ध हो जाएगा। जब ये सिद्ध हो जाएगा उसके बाद ये पूरी ज़िंदगी आपके फेवर में काम करेगा। आप खुद देखिएगा कि आपकी जो नेगेटिव थॉट्स है, जो आपकी डिप्रेसिव मेंटालिटी है, वो धीरे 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 अपने आप साफ होना शुरू हो जाएगी और आप एक खुशनुमा माहौल में अच्छे से रहेंगे। दोस्तों ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, आप इसको ट्राई करके देखिए। और मैं आपको विद फुल कॉन्फिडेंस कह रहा हूँ कि हज़ारों लोगों को जिनको ये सोल्यूशन करने से फ़ायदा हुआ है तो आपको भी उसी तरह से फ़ायदा होगा। ज़रूरत है कि अपने मन में बिलीफ के साथ में इसको 108 बार डेली करने की और कंसिस्टेंटली करने की। सो, ये मैंने आपको एक अपनी रिसर्च और एक्सपीरियंस के बेसिस पर एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशन दिया है जिससे आप अपना मन खुश रख सकें और अपनी चीज़ों पर, भावनाओं पर पूरी तरह से कंट्रोल रख सकें। तो आपकी ज़िंदगी में खुशहाली ऐड करने के लिए आप ये करके देखिएगा और जो भी आपका फीडबैक है मुझे ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हाँ, चैनल Subscribe किया कि नहीं किया? नहीं किया तो तुरंत कीजिए। ऐसे रिसर्च बेस्ड सॉल्यूशंस मैं आपको और बहुत सारे लाके देने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye.